नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है हिंदी का अगला प्रैक्टिस सेट आ चुका है। ये सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम में कई बार हर एक पेपर में जो है पूछे गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में उत्तर देते रहिएगा, ठीक है। बोला जा रहा है वे वाक्य सरल वाक्य कहलाते हैं जिनमें जिनमें क्या होता है, उस किसको कहेंगे सरल वाक्य। देखिए दोस्तों, इसका ये सरल वाक्य का अगर परिभाषा की बात करें ना, तो परिभाषा में ही सीधे कहा जाता है कि सरल वाक्य वो होता है जिसका एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो, ठीक है। तो यहाँ पर सी में बताया गया है कि एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, जो भी हम ये क्वेश्चन लेके आ रहे हैं ये एग्जाम में बहुत बार आ चुके हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है। दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा बताना है, पहला और तीसरा नहीं, पहला और तीसरा भी हम बताएंगे। पहले बताइए दूसरा और चौथा जो वर्ण होता है वो क्या कहलाता है। तो याद रखिएगा दूसरा और चौथा कहलाता है महाप्राण, महाप्राण। और पहला, तीसरा और पांचवा जो होता है ये आपका कहलाता है अल्प प्राण। जैसे क, क हो गया ना, तो क जो है पहला हो गया, ख जो है ये आपका हो जाएगा महाप्राण, ग जो है ये भी आपका अल्प प्राण हो जाएगा, और आपका घ जो है यहाँ पर महाप्राण हो जाएगा। मतलब गूंज रहा है, आप देख रहे हैं, ध्यान देंगे तो समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो ये सब दोस्तों जो है मैंने आपको बता दिया। और अगर यहाँ पर बात करें अनुशासिक बोल देता है तो ये पांचवे को याद रखिएगा, ठीक है। अनु सॉरी अनुनासिक अगर बोल देता है, अनुनासिक व्यंजन, तो आप जो है कौन सा करेंगे यहाँ पर जो है पांचवा जो रहेगा उसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चारण की दृष्टि से संबल ध्वनि का कौन सा वर्गीकरण है। दोस्तों बताइए, संबल जो है, ठीक है, ये ध्वनि का कौन सा जो है वर्गीकरण है, सभी लोग बताएंगे। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, सभी लोग बताइए। तो इसको कहते हैं दोस्तों संवृक, संवृक ध्वनि, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। संबल जो है संवृक ध्वनि है, जिसमें दोस्तों म, आधा म और ब दोनों संयुक्त हो जाते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं संवृक, ठीक है, याद रखिएगा संबल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे। अगर मान लीजिए दिक् है, ठीक है, दिक् है और क और व जो है यहाँ पर और न आपका, ये सभी जो है संयुक्त ध्वनियां होती हैं, जिसे कहीं पर आप देखेंगे आधा क रहेगा, ठीक है, आधा क यूज कर देगा, आधा न यूज कर देगा, तो ये सब जो है संवृक ध्वनियां होती हैं। नेक्स्ट बात करेंगे विपद जाल, जो विपद जाल है ये दोस्तों आपका लिखा हुआ है विपद जाल, ये कौन सी संधि है, ये कौन सी संधि है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, वृद्धि संधि या फिर गुण संधि, बताइए। तो विपद जाल में कहीं आपको स्वर दिख नहीं रहा है, तो स्वर संधि इसमें कैसे हो जाएगा, स्वर संधि में ये सभी आते हैं, तो व्यंजन संधि यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, व्यंजन संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है दुरात्मा जो लिखा हुआ है इसमें उपसर्ग आपको बताना है, उपसर्ग यानी आगे, प्रत्यय यानी पीछे लगता है, तो आगे जो लगने वाला है कौन सा, इसमें सही उपसर्ग आपको बताना है। उपसर्ग तो बहुत सारे दे रखे हैं, सही उपसर्ग क्या होगा।
दुरात्मा में सही उपसर्ग क्या होगा? हलंत वाला जो र है ना, मतलब आधा र जो है, ठीक है, ये वाला आपका हो जाएगा। Option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। दूर ये वाला और धन आत्मा, आत्मा, ठीक है, ये आपका दुरात्मा हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें, निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? कौन सा इसमें से वाक्य है जिसमें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? जिन लोगों को आ रहा है बता सकते हैं। ध्यान दीजिए, परिमाण मतलब क्या होगा, कुछ मात्रा उतरा की बात होगी। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, ठीक है, परिमाण जो है ये आपका बताएगा कुछ मतलब ऐसा कि आ, कुछ विशेषता उसता की बात होगी। जैसे कि हम यहाँ पर बात करते हैं, इस बारिश, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, तो यहाँ पर बहुत यूज किया गया, ये आपका हो सकता है। यह लड़की जो है सुंदर है, यहाँ पर कुछ ऐसा बताया नहीं। मैदान हरा भरा है, ये भी ऐसा कुछ बताया नहीं। तुम अच्छे हो, अच्छे खिलाड़ी हो, ठीक है, तो ये भी आपका बताया नहीं। बहुत ओले पड़े, यानी कि यहाँ पर मात, मैं परिमाण मतलब यही आपका होता है कि जो है बहुत एक जो है परिणाम, परिमाणवाचक है ही, मतलब मात्रा उत्तर की बात होगी, ठीक है, ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, जैसा वाक्य आएगा समझ जाएंगे, आपको लगेगा कि उसमें मात्रा की बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोभावों को प्रकट करने वाले वे अविकारी शब्द जिनका वाक्य से कोई संबंध नहीं रहता उनको क्या कहते हैं? वाक्य से कोई संबंध नहीं रहेगा तो क्या कहेंगे उनको, बताइए। तो देखिए वाक्य में दोस्तों इनका वाक्य से जो है दोस्तों कोई संबंध नहीं रहेगा। अविकारी अव्यय के दोस्तों चार भेद होते हैं, इसमें जो, जो आपका मनोभाव जो प्रकट करता है वो होता है विस्मयादिबोधक अव्यय। ये जिससे जो है कोई मतलब नहीं रहता है। अगर बात करें मनोभाव प्रकट करने वाले अविकारी शब्द है जिनका वाक्य से कोई मतलब नहीं है। जैसे आप देखेंगे ओह बहुत ही गलत हो गया, जैसे ऐसे आपका कोई भी चीज आ जाएगा तो विस्मयादिबोधक ये चिन्ह भी लगा रहता है, ऐसे भी आप पकड़ सकते हैं, तो इसको कहते हैं विस्मयादिबोधक अव्यय। नेक्स्ट बात करेंगे, वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, ये वाक्य है। वाक्य सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? तो देखिए वह, वे, यह, ये, ये सब जो है पुरुषवाचक हैं, ठीक है, पुरुषवाचक, ठीक है। पुरुषवाचक में भी आपका हो जाता है उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। यहाँ पर जो आपका दिया हुआ है पुरुषवाचक के ही ये सब अंग है, आप डी राइट आंसर करके आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, नलिनी, कैरव, चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची हैं, मतलब किसके ये पर्याय हैं? नलिनी, कैरव, चंद्रप्रिया ये सब जो है किसके पर्याय हैं या पर्यायवाची हैं?
ये दोस्तों जो है ये सभी जो है आपके, अगर बात करें तो जो एक फूल होता है कुमुदनी, उसका राइट आंसर होना चाहिए। लेकिन आयोग ने जो है दोस्तों क्या किया था, इसका जो उत्तर सभी को दे दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो हो जाएगा आपका कुमुदनी के प्रमुख जो पर्यायवाची है वो है नलिनी, ठीक है, कैरव, चंद्रप्रिया, ठीक है। तो कुमुदनी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी। और भी इसी में डाल दिया था इसीलिए। नेक्स्ट बात करेंगे शब्द युग्म यदा कदा के सही अर्थ युग्म का चयन कीजिए। यदा कदा का जो सही अर्थ होगा वो आपको बताना है। तो देखिए ये भी पेपर में पूछा गया था और यहाँ पर जो है बोर्ड ने क्या किया था, सबको इसका जो है उत्तर दे दिया था, या फिर कहें तो ये क्वेश्चन गलत मान लिया था। तो यहाँ पर दोस्तों जो है यदा कदा, देखिए मेरे हिसाब से यदा मतलब क्या होता है, यदा मतलब जब होता है, कदा मतलब कब होता है, तो जब कब होना चाहिए। लेकिन अगर वाक्य में यूज आप देखेंगे तो जब तब होता है, ठीक है, जब तब, ठीक है। यहाँ पर जब कब, अगर यदा की बात करें तो जब, यदा यदा ही धर्म से आपने सुना है, मतलब जब जब, फिर कदा मतलब कब कब, मतलब कब होगा। तो यहाँ पर जो भी इसी कारण लग रहा है बोर्ड ने ऐसा किया था। नेक्स्ट बात करेंगे नियत, नियत जो दिया है शब्द युग्म, इसका सही अर्थ आपको बताना है। नियत, नियत का तो बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए छोटी की मात्रा हो जाएगा मतलब हो जाएगा निश्चित, तो निश्चित पहला में रहना चाहिए, तो निश्चित सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में ही है। और नियत मतलब होता है इरादा, मतलब तुम्हारी नियत कैसी है, नहीं कहते हैं नियत बहुत गंदी है इसकी, तो इसका इरादा बहुत गंदा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है राइट हो जाएगा। थोड़ा सा अगर जोर दे के बोलते हैं नियत तो ये वो आपका हो जाएगा इरादा, और जल्दी से नियत बोल देते हैं तो ये जो है निश्चित होता है, सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे अला, सॉरी आलोचकों के अनुरूप हमें अपनी रचना में परिवर्तन करना होगा, ये वाक्य है। इस वाक्य में किसी एक शब्द का संदर्भ और भाव की दृष्टि से उपयुक्त प्रयोग नहीं हुआ है, उस शब्द का चयन कीजिए। वो शब्द का चयन आपको करना है, कौन सा यहाँ पर गलत जो है उपयोग हो गया है। देखिए आलोचकों के अनुसार होना चाहिए था, अनुरूप जो है ना ये गलत हो गया है, ठीक है। अनुरूप कैसे होता है, कोई सामान वामान थोड़ी है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है या कोई प्लान रहेगा तो कहेंगे ये सब जो है ये गलत गलत है, अनुसार हो जाना चाहिए था, आलोचक जो है आदमी ही रहेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे अब आप चल सकते हैं, वाक्य में कौन सी वृत्ति है, वृत्ति आपको बताना है कौन सी वृत्ति है, सॉरी अब आप जो है चल सकते हैं, इसमें कौन सी वृत्ति है। तो देखिए ये जो है आपका सामर्थ्य, सामर्थ्य है ऑप्शन में, या फिर कहेंगे शक्ति बोधक, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सामर्थ्य सूचक, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए।
चलने की शक्ति या फिर कहेंगे सामर्थ्य, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आप अब तक नहीं चल पा रहे थे, पैर और में कुछ प्रॉब्लम था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, यदि हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ या न में दिया जा सके तो उसका अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य शुरू होता है। वाक्य किस चीज से शुरू होगा? वाक्य जो है वो किस चीज से शुरू होगा? तो देखिए ये इंग्लिश का क्वेश्चन था, ऑक्सिलरी वर्ब से स्टार्ट करते हैं, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ या ना वाला जो आपने पढ़ा होगा टेंस, तो यहाँ पर आपने अच्छे से पढ़ा होगा अगर आपने ग्रामर इंग्लिश का पढ़ा है। नेक्स्ट बात करेंगे, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अधिकतर लोग गलती करते हैं और बार बार एग्जाम में आ चुका है, एक दो बार नहीं बार बार एग्जाम में आ चुका है। क्या बोल रहा है ध्यान दीजिएगा, लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहा जाता है? लिपि के चिन्ह होते हैं, मतलब क ख ग जो है ना ये चिन्ह है। ये अब मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि ये क है और आपने कभी क देखा ही नहीं था, तो आप कैसे जानेंगे ये क है? ये लिपि का एक अक्षर है, ठीक है, चिन्ह है, इसको क कहेंगे, इसको ख कहेंगे, तो आप मिला करके अब हम लोग लिखने लगे, चाहे ए बी सी डी हो गया, तो ये, ये लिपि का एक चिन्ह है। तो यहाँ पर क्या बोला, इसके क्रमबद्ध समूह को समझिए, क्रमबद्ध मतलब ए बी सी डी पूरा रहेगा, तो लिपि चिन्ह मतलब क ख ग की बात हो रही है तो क ख ग घ अंग च च ज इ ट, ये आपका रहेगा, लाइन से रहेगा, मतलब ये क्रमबद्ध रहेगा, तो क्या कहेंगे उसको? उसको वर्णमाला कहेंगे। हम वर्णमाला किसको कहते हैं? क ख ग ही कहते हैं। तो ये क्रमबद्ध रहता है, लाइन से रहता है, तभी हम इसको कहते हैं। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर वर्ण भी लिख सकता है लिपि चिन्ह के जगह पे, तो आप कर दीजिएगा, आंसर आपका डी होगा, वर्णमाला कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, यहाँ पर है ऐसी कौन सी दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग, प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेशन जो है, समावेश जो है स्वर में नहीं किया जाता है। वो कौन सी मात्रा है जिनका समावेश जो है स्वर में नहीं किया जाता है लेकिन प्रयोग हो रहा है, बताइए। देखिए ये आपका है अंग और अह, अंग और अह, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है आपका हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, संस्कृत से हिंदी में प्रयुक्त मूल शब्द से वर्तमान स्थायी तद्भव रूप तक पहुंचने के मध्य, याद रखिएगा क्या कह रहा है, कह रहा है संस्कृत का कोई शब्द था वो अब हिंदी में क्या हो रहा है, प्रयोग हो रहा है, और तद्भव तक पहुंचने के मध्य मतलब बीच में, ठीक है, यहां पर क्या हो रहा है, संस्कृत के अशुद्ध या टूटे फूटे स्वरूप में प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। आपको ये बात हो रहा है कि भैया पहले था तत्सम और अब बन, बन गया भैया तद्भव, ठीक है, अब बन गया तद्भव, ठीक है, तो इसके बीच की बात हो रही है, अभी चेंज नहीं हुआ है, तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहते हैं अर्ध तत्सम, टूट फूट या शुद्ध रूप में ये प्रयुक्त होने वाला है, अर्ध तत्सम कहते हैं। बहुत ही बारीक बात है और एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्दों का कौन सा भेद है। मनुष्यता जो है ये शब्दों का कौन सा भेद है? थोड़ी सी तो मनुष्यता दिखाओ। ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है? ये जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन मनुष्यता जो भाव है ये एक भाव है, आप समझ रहे हैं। ये जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा भाववाचक संज्ञा, ठीक है। मनुष्य जो है आप जाति की बात कर रहे हैं, लेकिन आप समझिएगा ये भाववाचक जो है मनुष्य ता जब लग गया है, ता जब लग गया है तो ये भाववाचक है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसके लिए क्या कहेंगे? तो ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार यहां पर कंफ्यूजन होता है। इंद्र को जीतने वाला होता है इंद्रजीत, और इंद्रियों को जो जीत लिया उसको कहेंगे जितेंद्रिय, ठीक है। क्या कहेंगे? जितेंद्रिय। इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय और इंद्र को जीतने वाला इंद्रजीत, यानी कि मेघनाथ का नाम है ये, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए नेक्स्ट है, से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? से अलगाव रहेगा तो कौन सी विभक्ति का ये बोधक चिन्ह है, आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है से अलगाव की बात होगी, अगर यहाँ पर अलगाव की बात हो रही है तो ये आपका जो हो जाएगा अपादान हो जाएगा, अपादान अलगाव वाला, डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पर खत्म कर रहे हैं, क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। कमेंट बॉक्स बताइए कितने क्वेश्चन आपने राइट किए हैं। आशा करते हैं दोस्तों हमारा प्रयास, हमारे वीडियो का सेट जो है हिंदी का आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा, आपका लाइक शेयर और अच्छे अच्छे कमेंट ही हमें मोटिवेट करते हैं आगे वीडियो बनाने के लिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत।